So hey guys welcome back to another video और आज के वीडियो में एक और बहुत बड़ा अपडेट आपके लिए, जो कि एमएससी ने अपना SPONSORSHIP APPLICATION FORM निकाल दिया है। And this time it is not only for deck cadet it is for BTech marine engineering also so एक और बड़ा अपडेट एक और दिन आपका पहले फ्लीट मैनेजमेंट का SPONSORSHIP FORM आया, फिर आपका एमएससी का फॉर्म आया। तो this is just an overview video इसमें आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन और लिंक नीचे दे दूँगा जहाँ पे आप जाके सब पढ़ सकते हो। एक डिटेल वीडियो इसके बाद आएगी। तो सबसे पहले ये बता दें, इनका APPLICATION FORM स्टार्ट कब से हो रहा है? तो APPLICATION FORM इनके वेबसाइट पर दे रखा है registration link will be activated from fifth of April two thousand twenty three. Fifth of April से इनका APPLICATION FORM जो है रजिस्ट्रेशन ओपन हो जाएगा। इनका रजिस्ट्रेशन का फ़ी कितना है? वन थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। पहले it is it was around eight hundred rupees but अभी एक थाउजेंड एक हज़ार इन लोगों ने कर दिया है। उसके बाद appear for the online examination as per date and time selected ठीक है? तो इन लोग का जो लास्ट डेट है वो पहले देख लेते हैं। तो that is fourth of May two thousand twenty three तो फोर्थ ऑफ मे से पहले तो आपका कोई एग्जाम होने वाला नहीं है। This is also good and online exam dates online exam dates भी इन लोगों ने दे रखा है। That will be eighth nine ten eleven twelve thirteen fourteen ये मई में आपका एट टू फोर्टीन आपका एग्जामिनेशन पड़ने वाला है। एंड जो भी इसमें सेलेक्ट हो जाता है उसको आपका इंटरव्यू के लिए फिजिकल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। Timing of the online exam will be notified to the candidate after the issue of admit card. तो आपको पता होगा कि इनका जो डैशबोर्ड है वहीं पे आपका एडमिट कार्ड भी आता है, तो उस पर ही आपको टाइमिंग वगैरह भी पता चल जाएँगे। और exam will be home based this time. Exam requirement is tablet, mobile phone, laptop, PC with camera. आपका कैमरा होना चाहिए आपके और लैपटॉप टैबलेट में, ठीक है। और exam will be done online with monitoring by proctor and AI. There will be one human proctor and AI proctor also according to the website. Please refer to guidance. Okay, ठीक है। आपका गाइडेंस गाइडलाइंस इनके वेबसाइट पे जब आप रजिस्ट्रेशन वगैरह करोगे तो उसमें भी गाइडलाइंस होता है, वहाँ जाकर पढ़ लेना। फिर इसमें आई के बारे में दे रखा है कि आई आपको क्लियर करना मैंडेटरी है, जो कि नॉर्मल सारे कंपनीज के लिए SPONSORSHIP का एक स्टेप होता है आई जो कि आपका क्लियर होना ही चाहिए। उसके बाद इन लोगों ने दे रखा है सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपको पता होना चाहिए कि सिलेक्शन प्रोसेस आपका होता है, सबसे पहले आपको ऑनलाइन टेस्ट क्लियर करना पड़ता है, देन आपका इंटरव्यू क्लियर होता है, देन आपका आई क्लियर करना पड़ता है, देन उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होता है, that will be along with the psychometric test. यहाँ पे एमएससी का जो साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है वो आपका मेडिकल टेस्ट के साथ होता है, तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे रखा है। अब बात करते हैं ELIGIBILITY CRITERIA की। तो ELIGIBILITY CRITERIA सबसे पहले डेक कैडेट की, तो आप अनमैरिड कैडेट होने चाहिए और आपका नेशनैलिटी इंडियन होना चाहिए, और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, आपका ट्वेल्थ में sixty five percent P C M aggregate होना चाहिए, या फिर अगर आपने बी एस सी कर रखा है तो बी एस सी में आपका फाइनल ईयर में सिक्सटी परसेंटेज होना चाहिए, और या फिर आपने अगर बीटेक कर रखा है तो बीटेक का आपका फाइनल ईयर में फिफ्टी फाइव परसेंट का रिक्वायरमेंट है।
और यहाँ पे एक चीज़ इन लोगों ने क्लियरली मेंशन किया है, candidate who have completed the basic nautical science are not eligible for applying for DNS program. तो अगर आपने बेसिक नॉटिकल साइंस किया है then you are not eligible for this application form. And इसके बाद आपका 50% का रिक्वायरमेंट है इधर इन टेंथ और इन ट्वेल्थ, और आपका अगर ग्रेजुएशन में इंग्लिश है तो उसमें 50% अगर है तो you are eligible. तो this is the educational qualification of deck cadet. Class twelfth appearing cadets भी अलाउड है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है, जो कि अभी रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, they can apply for this application form. Now coming to the age requirement for deck cadet, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। जो मिनिमम एज रिक्वायरमेंट है that is 17 years. आप फर्स्ट ऑफ अगस्त 2023 को 17 ईयर्स कंप्लीट कर लिए हुए होने चाहिए, मतलब आपका फर्स्ट अगस्त 2023 को सेवनटीन, 17 ईयर्स के आप हो जाने चाहिए। Now coming to the maximum age limit, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना। अगर आप ten plus two pass out हो, मतलब अगर आप जस्ट ट्वेल्थ पास आउट हो, तो आपके लिए जो रिक्वायरमेंट है मैक्सिमम एज का that is 19 year old on first of August 2023। मतलब फर्स्ट अगस्त 2023 को आपका 19 ईयर एक्सीड नहीं करना चाहिए, मतलब 19 साल से ज़्यादा के आप नहीं होने चाहिए फर्स्ट अगस्त 2023। तो एज कैलकुलेटर पे जाना, फर्स्ट अगस्त 2023 डालना और अपना डेट ऑफ बर्थ डालना, that should not exceed 19, अगर 19 भी नहीं होना चाहिए, 19.1 भी नहीं होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उससे कम होगा तो चलेगा, ठीक है। और अगर आप एक ग्रेजुएट हो, बीएससी ग्रेजुएट, तो आपके लिए the maximum age limit is 22 years. मतलब अगर आप बीएससी कर रखे हो, आप ग्रेजुएट हो, तो आपके लिए जो मैक्सिमम एज है that is 22 years on first August 2023। मतलब फर्स्ट अगस्त 2023 को आपको 22 एक्सीड नहीं करना है। Now coming to the eligibility criteria of marine engineering, तो मरीन इंजीनियरिंग के लिए भी आपका ऑलमोस्ट सेम है, इंडियन नेशनल होना चाहिए, अनमैरिड कैंडिडेट होना चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी ऑलमोस्ट सेम है, आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स परसेंटेज 65% होना चाहिए ट्वेल्थ में, एंड आपका 50% इंग्लिश में होना चाहिए इधर इन टेंथ और इन ट्वेल्थ, ठीक है। और जो कैंडिडेट अभी ट्वेल्थ अपीयरिंग है they can also apply for this thing. उसके बाद इन लोगों ने एज रिक्वायरमेंट भी सेम रखा almost, minimum age requirement that is 17 years आपका फर्स्ट अगस्त 2023 को, and maximum is 19 years on first August 2023। तो एज पे थोड़ा ध्यान देना, एज कैलकुलेटर से अपना एज कैलकुलेट कर लेना। फर्स्ट अगस्त 2023 को आपको 19 ईयर एक्सीड नहीं करना है। So guys that's it for this video. I hope आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा। ये जस्ट ओवरव्यू था ऑफ दिस नोटिस, जो इनका नोटिस आ रखा है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जाके आप वहाँ से सब पढ़ सकते हो। अभी लिंक इनका एक्टिव नहीं हुआ जहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, तो वो लिंक जो ही एक्टिव होगा मैं उस पर एक वीडियो बना दूंगा। एंड उसके बाद इस सारे, अ, जो इन लोगों के नोटिस हैं उस पर भी एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा जिसमें सब कुछ एक्सप्लेन कर दूंगा। This is just to give you the, uh, like notice कि एमएससी का फॉर्म आ गया है, जाके आप चेकआउट कर लो, ठीक है। एंड देख लो कि you are eligible और नो, और मेरे को बताओ कमेंट सेक्शन में कि आप एलिजिबल हो कि नहीं।
And preparation, preparation आपका हो जाएगा Budding Mariners के साथ। Budding Mariners का बैच नंबर 18 स्टार्ट हो रहा है टेंथ ऑफ अप्रैल से एंड आपका एग्जामिनेशन होने से पहले you will be prepared for this online examination and interview also. तो एमएससी में हम लोग के बहुत सारे बच्चे सेलेक्टेड हैं, तो उनसे भी आपको हम लोग लाइव इंटरेक्शन कराएंगे, जहाँ पे आपको उनके, उनसे पता चलेगा कि what is the difficulty level of online examination and online interview, sorry physical interview. And along with this will be conducting MSc based mock test in our batches, तो आपको प्रैक्टिस हो जाएगा कि एमएससी का पेपर किस लेवल का आता है। And will be providing you the last year question of MSc. So that's it for this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो just give it a thumbs up and कोई भी डाउट हो तो put it in comment section, और कोई वीडियो चाहिए तो just put it in the comment section. So yeah thank you for watching this video.